नमस्कार दोस्तों मैं जीत कुमार स्वागत करता हूँ अपनी यूटूब चैनल जीनियस अकार्मी पे दोस्तों जैसा कि आप लोग थम्मिल में देखे ही होंगे कि आज हम लोग क्या चीज़ पर बात करने वाल हैं उम्र संबंधित प्रस्न जो 5 प्रस्न हम लोग अतिव महत पूर्ण है उसको हमने इसमें सामिल किया है यह वीडियो में दोस्तों तो पार्ट 7 चल रहा है आपको लोग का मैठ का तो आप लोग सब्सक्राइब करें मेरी यूटूब चैनल जीनियस अकार्मी को और टाइम को जाहिद ना करते हुए बढ़ते हम लोग का पहला कुशन क पी तरह क्योंकि वर्तमान उम्र में साथ रेसियो तीन का अनुपात है साथ अनुपात तीन का अनुपात है चार वर्स के बाद उनकी उम्र में दू अनुपात एक का अनुपात होगा तो वर्तमान पी की उम्र का क्या है तो पी की उम्र का अनुपात हम पी सॉरी पी के उम् वर्टमान उम्र क्या है गई वित चाiver चार необход कर?", बराबर सोँ कहरें बराबर करना चाहेंगे तो आईए देखते हैं आगर हम लोग सेवैन अगर 25 गराइए न्युक्त three go mad che 크house प्ला किना चाहिए थे तो यह provides बोग देते हैं इतना वर्स दोस्तों चार वर्स जोर दी है तो बराबर हो जाएगा हमारा दू अनुपात एक अनुपात के दू बट्टा एक हम लोग लिख सकते हैं अगर इसका कैलकुलेशन करें दोस्तों तो बाइक्रोस मल्टिफीकेशन होगा ऐसे ऐसे तो सेवें एक्स कितना हो जाएगा सेव ब læक सेवें लिखता है दोस्तों सेंजिए इधार चला आएगा दोस्तों ये इसको हम लोग sections विखेंगे ती शाइढ आपके माइनस प्लस हो जाएगा चिक है ना यहां लिखते हैं सिकाया गोग जाएगा दोस्तों स֐ढ एक्स माइनस 6 x हो जाएगा ठीक नहीं इधर आ जाएगा बड़ाबर है 8-4 हो जाएगा कितना दोस्तो 4 आपका हो जाएगा x is equal to 4 आ जाएगा चलिए बढ़ते हैं next क्या कहता है दोस्तो x is equal to 4 आ जाएगा ठीक है तो हमारा x is equal to 4 आ गया तो हम लोग का क्या पुष्यार था ना वरत्मान में कितना हो जाएगा दोस्तों तो हम लोगा सैंए गई सगोने चार करेंगे तरह सब जो 28 आपका वर्तमान में P का उम्र होगा जो कि आपका राइट एंसर है जो कि दूसरा नमर आपका अब्जेक्ट जो है मिलता है दोस्तो वीडियो को इन तक अवस्य देखें आपका राइट एंसर 28 हो जाएगा चलिए बते निक्ट क्या कहता है दोस्तो काफी में कुछ इंपोर्टेंट जिन देने वाला हूं पहला क्यों हम लोग सुल्व किया है चलिए दूसरा क्या करता है राधा और सुधा के वर्तमान आयू क्रम से रेसियो 9 अनुपात में है पांच वर्स पहले उनकी आयू में तीन अनुपात चार का अनुपात था कितने वर्स पहले दोस्तों पांच वर्स पहले तो सुधा की आयू अब से तीन वर्स बाद क्या होगा सुरी होगी तीन वर्स पहले तो पांच वर्स पहले कह रहा है तो हम लोग क्या करेंगे इस यह रेसियो और यह रेसियो को बढ़ावर करना चाहेंगे तो हम लोग क्या लिखेंगे दोस्तों 7 x plus 5 पहले तो हम लोग माइनस कर देंगे 5 ठीक ना बट्टा में यह 9 रखेंगे 9 x और माइनस 5 कर देंगे तो हम लोग का 3 ratio 4 ratio के बराबर हो जाएगा ठीक न दोस्तों यहां तक तो हो गया अगर इसको हम by cross multiplication कर दें आपस में कितना हो जाएगा साथ चोक 28 28 x ठीक है माइनस पांचोगा बीस हो जाएगा बराबर हो जाएगा कितने के इसको अगर हम लोग उना करें तो अगर आप लोग इसका calculation करते हैं तो इसको इधर भेजेंगे तो 28-27 जाएगा एक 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 और इसको इसको इसाइड भेजेंगे तो यह पलस में जाएगा तो मतलग 20-15 तो पांच एक इसको मेरा कितना आता है पांच चलिए बढ़ते हैं तो मेरा पांच आ जाता है अब क्या करेंगे सुधा की आयू अब से तीन वर्स बाद क्या होगी तो हम लोग का सुधा की आयू पहले तो देखेंगे वर्थमान में कितना है दोस्तो नाइन हो ज गुने 5 पलस 3 आपका यहीं तो अंसर हो जाएगा तो 9 पचे 45 आप पलस 3 कितना 48 आपका राइट अंसर हो जाएगा समझे ना आप लोग कैसे हुआ आपका जो ऑप्शन मिल ला है पहला आपका मिल ला है जो कि यहां तो हम लोग पहला अप्शन में ठीक अप करेंगे वीडि आठ का अनुपात है किसका पीवर क्युका चार वर्ष बाद उनकी आईउ में दू अनुपात तीन का अनुपात हो जाएगा तो क्यूं का वर्थ मान आयू क्या है कि अप लोग पहले क्वेश्चन शंध लें May question समझने पर क्या होता है दोस्तों यह स्वलफ हो जाता है तो क कर दें तो हम लोग का future का यह हो जाएगा future का निकल जाएगा तो आएए वही करते हैं तो 5 X क्या करेंगे 5 X बट्टा में A-T-X है यहां 5 X A-T-X और चार बर्स बात कहरा तो हम लोग क्या करेंगे पहले रिक्रोस मल्ठिकेशन कर देंगे इसकर हम लोग का प्लस ती या पंद्रह हो जाएगा यह 15 एकस प्लस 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 4 तीर 12 चार तीवर 2000 बरावर करेंगे आँ इसको इससे गुना और आठ को इस साइड घेए तो आप लग का निकल जाएगा 16-15 हो जाएगा एकस और 12-8 हो जाएगा तो चार दो एकसे इस में तो आपका कितना और चार आजाएगा यहाँ लिखते हैं एक्स इज़कल तो कितना आगे आपका चार आगया अब कहरा है Q की वर्तमान आयू क्या है तो अगर Q का वर्तमान आयू में हम लोग जाए तो Q यहां है तो Q का वर्तमान आयू कितना रेशियो एट होगा मतलब 8x होगा दोस्तो कितना 8x होगा तो आठ एक्स इज़कल तो आपका तो निकला हुए चार तो हम लोग 8x इज़कल तो निकालेंगे तो आठ गुने चार करेंगे मतलब कितना 32 हो जाएगा यह आपका 32 जो है 32 वर्त किसका Q का वर्तमान आयू होगा तो आई यह ओप्सन देखते हैं जो कि आपका चौथा नमर मिल रहा है दोस्तो तो यह बिल्कुल आपका चौथा नमर सही हो जाएगा चले बढ़ते हैं नेक्स्ट और वीडियो को इन्ट तक अवस्य देख ले आप लोग काफी साला जानकारी मिलने वाला है क्या कहता है दोस्तो पिता और पुत्र की उम्र का योग पिता है और पुत पुत्र की उम्र का योग ठीक है चार गुना है किसका पुत्र का है तो हम लोग पहले लिखेंगे दोस्तो पिता पिता लिखेंगे पहले तो फादर प्लस सन का उम्र का योग जो है सन का चार गुना है तो फोरेस कर दी कोई प्रब्लम नहीं है फिर कह रहा है यादि पिता पुत्र की ओसत आई हो मतलब 28 हो जाए तो क्या फादर प्लस सन बटा टू कहें कि दोगों है एक और दो ठीक ना कितना है 28 है अगर हम लोग इसको एफ प्लस एक्स में लाएं एफ प्लस एस इसकल तो अगर हम लोग इसको कुनात्म कुना कर रहा है तो 28 दूना कितना हो जाएगा दोस्तों बिल्कुल सही चपन 28 दूना 56 हो जाएगा तो आपका 56 हो जाएगा फिर कहा रहा है दोस्तों पिता मतलब फादर प्लस सन इसकल तो फोर सन तो हम लोग फोर सन यहां पे डाल देंगे इसकल तो 56 डाल देंगे चार्च अगर हम लोग इसको कट कर दें तो हमरा आ रहा है वण और कितना फोर तो आपका s इसकल तो मतलब सन इसकल तो कितना 14 तो यहां लिखते हैं हम लोग कट करके एस इज़कर्टू मेरा कितना आई गया दोस्तों सन इज़कर्टू 14 आ गया तो आपका कौन्स ऑप्षन सही मिल रहा है देखिए पहला नमर ऑप्षन आपका जो है बिल्कुल सही है सन का आयू कितना वर्स हो जाएगा 14 वर्स हो जाएगा चले दोस्तों बढ़ते हैं next क्या कह रहता है नमर है और लास्ट क्यूशन है चार वर्स पूर्व क्या कर दोस्तोंथ दस वर्स बाद यह अनुपाद 20 23 हो जाएगा कितने वर्स बाद 10 वर्स बाद वर्तमान में B A से कितने वर्स बड़ा है दोस्तों question थोड़ा उल्जाया हुआ है लेकिन हम लोग इसे solve करेंगे आसान तरीका से तो क्या कर रहा है चार वर्स बाद B A का उम्र का कितना है तेरा अनुपात 16 है तो हम लोग तो पहले लिखेंगे दोनों equation मतलब दोनों जो ratio है उसको हम लोग क्या करेंगे दोस्तों बढ़ावर करने का कोशिश करेंगे तो अगर हम लोग 13 x बटा में 16 x लिख रहा है और क्या चार वर्स पुर्व तब यहां वा तो वर्तमान है तो यहां पूर्व होगा तब पूर्व मेल ले जाएगे तो इसको future में नहीं वर्तमान में ले जाएगए तो 4 वर्स जोड देंगे और हो जाएगा फिर इसको हम लोग जोड देंगे 10 वर्स मतलब आपका total जूटेगा कि इतना चार प्लस दस यह भी जूटेगा और कितने के बराबर हो जाएगा कितने रेशियों के बीस रेशियों 23 के बराबर हो जाएगा तो दोस्तो चार प्लस दस चार प्लस दस दोनों को अगर हम लोग एड करें यहां तो आईए यहां एड करते हैं और गुनात्मक उना कर दे जाएगा दोस्तों 13 x से प्लस 14 जैसा कि पहले देखां 13 x प्लस 14 इजकल तो कितना हो जाएगा 20 बटा 23 हो जाएगा ठीक ना अगर हम लोग इसको कुनात्मा गुनाक कर रहे हैं दोस्तों तो आपका आ जाएगा देखें 299 सौटकोर्ट में मैं बता रहा हूँ 299 और 322 बड़ावर है 320 x प्लस 280 के अगर हम लोग दोस्तों 329 को इस साइड और 2018 को इस साइड भेद दे तह हम लोग का x जोじो कट के आता है त 1971 x इजकल तो कितना 42 आता है जो कि क्या करा है वर्तमान में बीए से कितने वर्त बढ़ा है थो वर्तमान का है तो सोलह टिरा करना करना वों करके आया है तो हम लोग रेसियो तिन निकालने के लिए क्या करेंगे दोस्फे गुंणा तो आपका यही तो एंसर है 6 वर्स तो आपका जो है कितने वर्स का बड़ा हो जाएगा 6 वर्स का बड़ा हो जाएगा दोस्तों तो आपका जो पहला अप्शन है बिल्कुल सही है तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ सेर जरूर कीज करने नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं तब तक के लिए इजाज़त दीजिए बाई बाई